Jharkhand में आज Champai Soren ने मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। उनके साथ सहयोगी दलों के दो वरिष्ठ नेताओं को भी शपथ दिलाई गई है। Champai Soren को अगले 10 दिनों में बहुमत साबित करने को कहा गया है। बहुमत साबित करने के लिए 5 फरवरी को सत्र बुलाया गया है। लेकिन इस बीच सत्तारूढ़ महागठबंधन को डर है कि कहीं BJP Operation Lotus कर उसके विधायकों को न तोड़ ले, इसीलिए उन्हें हैदराबाद भेज दिया गया है। इस बीच पूर्व मुख्यमंत्री Hemant Soren को सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि उन्होंने Jharkhand हाईकोर्ट में पहले से याचिका दायर की हुई है। Hemant Soren को ईडी ने बुधवार रात को गिरफ्तार किया था। उन्हें कल एक दिन के न्यायिक हिरासत में भेजा गया था। आज Jharkhand के पीएमएलए कोर्ट ने उन्हें पाँच दिन की ईडी रिमांड पर भेज दिया।
ये हमारे गठबंधन सरकार उसका काम के माध्यम से उसको हम लोग आईना दिखाने का काम करेंगे।
मुख्यमंत्री जी, क्या ऐसी मजबूरी रही कि सभी विधायकों को यहाँ से हैदराबाद आपको शिफ्ट करना पड़ रहा है?
कोई मजबूरी मजबूरी नहीं है, थोड़ा हैदराबाद से दूंगा आएगा, बाकी ठप ठीक है।
और राज्यपाल को समर्थन पत्र सौंपने के बाद ही Champai Soren को मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई गई है। Jharkhand विधानसभा में महागठबंधन को बहुमत है, इसके बावजूद उसे डर है कि कहीं BJP उसके विधायकों को न तोड़ दे, इसीलिए विश्वास मत तक विधायकों को हैदराबाद भेजा गया है। विधानसभा में नंबर किस तरह से एक बार नजर डाल लेते हैं। आपको बताएं कि Jharkhand विधानसभा में कुल संख्या इक्यासी है, मौजूदा संख्या अस्सी है। अभी वहां पर एक सीट खाली है। बहुमत का जादुई आंकड़ा इकतालीस का है और महागठबंधन के पास 48 विधायक है। इसमें जेएमएम के 29, कांग्रेस के 17, सीपीआईएम का एक, आरजेडी का एक विधायक है। वहीं विपक्ष के 32 हैं, इनमें BJP के 26, आजसू के 3, एनसीपी एपी का एक और निर्दलीय दो हैं। तो जैसा आपने देखा कि विधानसभा का गणित महागठबंधन के पक्ष में मजबूती से है। हालांकि महागठबंधन के भीतर कई तरह की बातें जरूर आ रही हैं। शायद ये भी कारण है कि विधायकों को हैदराबाद भेजा गया। सूत्रों के मुताबिक महागठबंधन के 48 में से 38 विधायकों को हैदराबाद भेजा गया है। कल रात तक ये चर्चा थी कि सीएम के साथ दो उप मुख्यमंत्रियों को भी शपथ दिला दी जाए। इसके लिए कांग्रेस के आलमगीर आलम और जेएमएम के वसंत सोरेन का नाम था, लेकिन फिर तय हुआ कि बहुमत साबित करने के बाद उप मुख्यमंत्री बनाए जाएं। इसीलिए आज मुख्यमंत्री Champai Soren के साथ दो ही मंत्रियों आलमगीर आलम और आरजेडी के सत्यानंद भोक्ता ने शपथ ली है। टूट का डर इसलिए भी है क्योंकि पिछली सरकार के कुछ मंत्रियों को शायद इस बार मौका न मिले और वहीं कुछ विधायक लोकसभा चुनाव में टिकट के लिए भी पाला बदल सकते हैं। हालांकि सूत्रों के मुताबिक BJP नहीं चाहती कि किसी तरह से भी ये सरकार गिरे और उसके ऊपर इसका दोष बढ़ा जाए। और Jharkhand की इसी उठापटक पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ BJP के वरिष्ठ नेता और पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी जुड़ रहे हैं। बाबूलाल जी, आपका स्वागत है NDTV India पर। आ, सबसे पहले आपसे यही आ, समझना चाहेंगे कि आज Jharkhand में नए मुख्यमंत्री ने शपथ ली है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है?
Champai Soren जी को शुभकामना है, बधाई है और उम्मीद करेंगे कि वो अच्छे से काम करें।
लेकिन महागठबंधन का ये आरोप है कि BJP यहाँ Jharkhand में Operation Lotus की तैयारी कर रही है और इसीलिए टूट से बचाने के लिए विधायकों को हैदराबाद भेज दिया गया है।
देखिए, ये तो बिल्कुल गलत है। हैदराबाद उन लोगों को भेजा उसका कारण है क्योंकि उनको विधायकों के ऊपर कोई विश्वास नहीं है, भरोसा नहीं है। अपने विधायकों से उनको अविश्वास है और उसका कारण भी है जो कि चार वर्षों में जो राज्य में कुछ किया नहीं उन्होंने, बल्कि इस राज्य में सिर्फ लूट ही हुआ है। और इस कारण से उनको लगता है कि अगर विधायक लोग यहाँ वहाँ रह गए तो कहीं विधायक छोड़ करके न चले जाए, भाग ना जाए। तो उनको अपने विधायकों से उनको खुद डर है, BJP के कारण नहीं है। लेकिन आखिर बोलेंगे क्या, अपने विधायकों के बारे में कुछ बोलेंगे तो फिर और विधायक भड़क जाएंगे, तो इसलिए वो BJP के बारे में बोल रहे हैं। लेकिन सच ये है, उल्टा है। सच ये है कि उनको अपने विधायकों के ऊपर भरोसा नहीं है और विधायकों का भी हमें लगता है कि सरकार के ऊपर भरोसा नहीं है और इस कारण से ये लोग परेशान हैं।
जी, लेकिन ये भी आरोप लगाया जा, जा रहा है कि राजभवन पर दबाव था और इसी कारण नए मुख्यमंत्री को शपथ दिलाने में देरी की गई।
नहीं, वो कितना समय वो जल्दी कर सकते थे? आखिर जो परिस्थितियां पैदा हुई इकतीस तारीख को, उनके इकतीस तारीख को नहीं गिरफ्तारी हुई है और इकतीस तारीख को रात में गिरफ्तारी होती है। अब रात में लोग हंगामा कर रहे थे, भाई आखिर वो सोचेंगे, जानेंगे, समझेंगे, आखिर वो भी तो एक व्यक्ति है। आप किसी को साइन करके दे रहे हैं, पकड़ करके लोगों का, अभी भी जैसा बताया ना कि विधायकों को लेकर के भागा है, तो इसका मतलब है कि विधायकों से डर है, तो उनको भी तो कहीं ना कहीं कोई अप्रीहेंशन इस प्रकार के आया होगा। तो एक दिन तो उनको भी समझने का, बाकी चीज़ पढ़ने का, कागज़ भी देंगे तो कागज़ भी पढ़ेगा कि नहीं पढ़ेगा। और आज दो तारीख हुआ तो इकतीस तारीख की रात की घटना हुई, आज दो तारीख को करा ही दी है। और कितना जल्दी ये लोग चाह रहे थे।
लेकिन जेएमएम ये कह रही है कि Hemant Soren को इसलिए गिरफ्तार किया गया ताकि चुनाव से पहले जो विपक्ष है वहां पर उसको कमजोर कर सके।
नहीं, ये तो बिल्कुल गलत है, क्योंकि Hemant Soren जी को तो हमें लगता है कि दसवां नोटिस दिया गया और ये हमको लगता है आठ नौ महीनों से ये सारे काम चल रहा है और ये आ ही नहीं रहे, उपस्थित ही नहीं हो रहे हैं, बार बार बाएं दाएं वो बहाना कर रहे थे।
अगर ये उसी समय उपलब्ध होते तो मुझे नहीं लगता है शायद उनको गिरफ्तारी भी शायद नहीं हो सकती थी, अगर उन्होंने कोई गड़बड़ नहीं किया था तो। लेकिन ये तो भागे फिर रहे थे, कभी हाई कोर्ट, कभी सुप्रीम कोर्ट, कभी दिल्ली से वो पता नहीं कैसे फिर दिल्ली से भागे चले आए। तो ये कहना कि चुनाव को लेकर के और चुनाव के समय को ध्यान में रख करके, तो ये बिल्कुल बेबुनियाद बातें हैं। ईडी तो यहाँ कब से कार्रवाई कर रही है और उस समय से इनको नोटिस दिया जा रहा है, तो ये आ नहीं रहे।
तो बाबूलाल जी, आपको क्या लग रहा है जो अब सरकार बनी है चंपई सोरेन जी की, क्या ये स्थायी होगी, अपना कार्यकाल पूरा कर लेगी, और क्या BJP चुनाव से पहले सरकार बनाने की कोशिश अब Jharkhand में कर सकती है जोड़ तोड़ करके?
नहीं, पहली बात तो BJP कोई हड़बड़ी में नहीं है और कोई हम ज्योतिष तो नहीं है कि सरकार का भविष्य कैसे होगी। कोई अच्छे पंडित जी लोगों से पूछ लीजिएगा, जो ज्योतिष होंगे तो बता देगा।
आज पश्चिम बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने भी Hemant Soren को अपना समर्थन दिया है। आप किस तरह से देख रहे हैं कि क्या ये सारी विपक्षी पार्टियां इसको लेकर के भी जिस तरह से एकजुट हो रही हैं?
देखिए, पहली बात तो मैं कहूँगा कि Hemant Soren की गिरफ्तारी के पहले कई लोगों की गिरफ्तारी है, दो दो आईएएस अफसर जेल में बंद है, कई एक इंजीनियर है, कई एक दलाल है, कई एक बिचौलिया है, पंकज मिश्रा है, प्रेम स, क्या बोलते हैं, प्रेम प्रकाश है, ऐसे कई एक लोग हैं जो ट्राइबल्स नहीं है। भाई जो गड़बड़ करेगा वो जाएगा। भारतीय दंड विधान में जो प्रावधान है उसके तहत जो भी आदमी गुनाह करेगा उस गुनाहगार को तो उसके अनुसार ही सजा मिलेगी, चाहे आदिवासी हो चाहे गैर आदिवासी हो।